जय माता दी दोस्तों। आज हम बात करेंगे वृषभ राशि वालों के लिए सितंबर 2020 के चौथे सप्ताह के बारे में। जानेंगे 22 सितंबर से लेकर 30 सितंबर तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है, किस प्रकार से आप समय को प्लान करोगे ताकि आप गलतियों से बच पाओ और अपने समय को बेहतर बना पाओ। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें 22 सितंबर की। इस समय चंद्रमा आपके सप्तम भाव में गोचर करेंगे। इस समय आपको थोड़ी सी कठिनाई हो सकती है क्योंकि यहाँ पर चंद्रमा नीच की स्थिति में आ जाते हैं, जिसकी वजह से बिजनेस में थोड़ा नुकसान हो सकता है या फिर मैरिड लाइफ में थोड़ा बहुत इशू आ जाना। इस समय पर आप मानसिक रूप से थोड़े से परेशान रहेंगे मैरिड लाइफ को लेकर या फिर बिजनेस को लेकर। अगर आपकी कोई नई पार्टनरशिप होती है तो उसके बारे में आप सोच समझ कर डिसीजन ले सकते हैं। बात करें 23, 24 और 25 सितंबर की। इस समय चंद्रमा की स्थिति आपकी अष्टम भाव में रहेगी। इस समय पर आप थोड़े इमोशनल हो सकते हो। किसी की भी कही गई बात का आप बहुत ही जल्दी बुरा मान सकते हो, तो इस वजह से आपको परेशानी हो सकती है। और इसके साथ ही गज केसरी योग आपके अष्टम भाव में बनेगा, तो अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति की स्थिति अच्छी है तो आपको इसका लाभ अच्छा मिलेगा और अचानक से धन की प्राप्ति भी हो सकती है। आप अपनी वाणी के माध्यम से भी कुछ अच्छा कर पाएंगे। आपकी अपनी फैमिली के साथ भी बॉन्डिंग अच्छी रहेगी और अपनी फैमिली के साथ आपके रिलेशन काफी अच्छे रहेंगे। आप इन तीन दिनों में धन की बचत भी अच्छी कर पाएंगे, जिससे आपको काफी सहूलियत महसूस होगी। और इस समय आपकी अचानक से धन के स्रोत भी खुल सकते हैं। इस समय आपका इंटरेस्ट एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री में या फिर न्यूमरोलॉजी में, इन चीजों में निश्चित रूप से रहेगा। तो ये समय आपके लिए काफी खास रहने वाला है और इस समय का आप जितना लाभ ले सकते हैं उतना लाभ आपको लेना चाहिए। इस समय पर आपको अचानक से ही धन की प्राप्ति भी हो सकती है। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ी परेशानी महसूस हो सकती है। मानसिक रूप से भी थोड़ी परेशानी हो सकती है, जिसको लेकर आप बहुत ही ज्यादा परेशान हो सकते हैं। बात करें 26 और 27 सितंबर की। इस समय चंद्रमा आपके नवम भाव में प्रवेश करेंगे और इस समय शनि भी यहाँ पर प्रवेश कर रहे हैं और शनि के साथ चंद्रमा का विष दोष बनेगा। यहाँ पर भी आपको थोड़ी कठिनाई जरूर होगी। लंबी दूरी की यात्राओं के लिए या फिर हाई एजुकेशन के लिए आप ठीक से निर्णय नहीं ले पाएंगे। इसके अलावा आपके धार्मिक कार्य में मन हालांकि काफी अच्छा लगेगा, लेकिन आप उन कार्यों में उतना इंटरेस्ट नहीं रख पाएंगे, उतना आप उनको एंजॉय नहीं कर पाएंगे और पूरे मन से काम को नहीं कर पाएंगे। इस समय आपको भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा और अगर पिताजी के साथ संबंधों में कोई कठिनाई चल रही थी तो वो भी अब दूर होगी और साथ ही अच्छा समय आपको देखने को मिलेगा। भाग्य का पूरा साथ मिलने से आपके काम आगे के लिए बनते हुए चले जाएंगे। और यहाँ से चंद्रमा आपके तीसरे भाव को देखेंगे तो इस समय आपके लंबी दूरी और छोटी दूरी की यात्राओं के योग निश्चित रूप से बनेंगे। साथ ही आपको किसी शॉर्ट ट्रैवल के लिए भी जाना पड़ सकता है, जो आपके लिए काफी बेनिफिशियल रहेगा। लेकिन आप कोई भी डिसीजन बहुत ही सोच समझ कर लें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा कहीं न कहीं इस गोचर में रहेगा। इस समय आप अपने धार्मिक कार्यों में अपना मन अवश्य लगता हुआ देखेंगे। बात करें 28 और 29 की, इस समय चंद्रमा आपके दशम भाव में प्रवेश करेंगे। इस समय आपकी स्थिति काफी अच्छी कही जाएगी। इस समय आपका ध्यान अपनी जॉब पर रहेगा और आप अपनी जॉब पर भी ज्यादा फोकस करेंगे। जिन जातकों को अभी तक नौकरी नहीं मिली है उनके लिए जॉब की अच्छी संभावनाएं बनती हैं और जो लोग पहले ही नौकरी के लिए प्रयास कर चुके हैं उनको जॉब मिल चुकी है, उनके लिए प्रमोशन के चांसेस रहेंगे। और अगर आपको बॉस का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, किसी भी प्रकार का मनमुटाव चल रहा है, तो वो अब आपको सपोर्ट करना शुरू कर देंगे। इस समय आपका उनके साथ रिलेशन भी अच्छा होगा, आपके काम की सराहना होगी। तो ये समय आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा और कहीं ना कहीं आपको वो नई जिम्मेदारी कार्यस्थल पर सौंप सकते हैं जिसे आपको सहज स्वीकार करना चाहिए और काम को लेकर आपको आगे बढ़ना चाहिए। तो ये समय आपकी जॉब के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। जो जातक अभी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो वो इस समय काफी अच्छा कर सकेंगे। साथ ही स्टूडेंट के लिए भी ये समय काफी अच्छा है। इस समय आप अपने कार्यस्थल पर भी ध्यान देंगे, साथ ही अपनी जॉब पर भी ध्यान देंगे। और यहाँ से चंद्रमा आपके चौथे भाव को देखेंगे और अगर आपकी माताजी की सेहत को लेकर कोई भी समस्या चल रही थी तो वो भी दूर होगी। आपकी माताजी के साथ आपकी बॉन्डिंग काफी अच्छी होगी, उनके साथ रिलेशन अच्छा रहेगा और उनका आपको पूरा पूरा सहयोग देखने को मिलेगा। तो ये समय आपके लिए काफी अच्छा एक तरह से रहने वाला है। अगर आप जमीन जायदाद को लेकर या फिर प्रॉपर्टी को लेकर कोई काम करते हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। इस समय घर का माहौल भी आपको काफी रास आएगा। इस समय आप अपने घर से जुड़ेंगे, घर के प्रति आपका लगाव बढ़ेगा और ये आपके लिए एक अच्छा संकेत कहा जा सकता है। इस समय जॉब में नई अपॉर्चुनिटी भी आपके सामने आ सकती है, नई संभावनाएं खुल सकती हैं आपके आगे के लिए, जो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। बात करें 30 सितंबर की, तो इस समय चंद्रमा आपके लाभ भाव में प्रवेश करेंगे, तो इस समय पर आपको लाभ की प्राप्ति होगी। लंबे समय से जो भी इच्छाएं आपकी पूरी नहीं हो रही थी वो इस समय पर आपकी पूरी होती हुई नजर आएंगी। चाहे वो जॉब की समस्या हो या फिर धन को लेकर किसी प्रकार की समस्या हो, बड़े भाई बहनों से आपको सपोर्ट चाहिए, आपको दोस्तों से सपोर्ट चाहिए, तो ये सब इस समय पर आपके साथ जरूर होगा। इस समय पर जो लोग बड़े पदों पर बैठे हैं वो आपको सहायता दे सकते हैं। आपके कुछ नए दोस्त भी बन सकते हैं जो आपको सपोर्ट कर सकते हैं। तो इस समय आपका नेटवर्क सर्कल आपके काम आएगा। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो इस समय आपको अचानक से बड़ा लाभ हो सकता है। आप इस समय अपने नेटवर्क सर्कल में किसी भी चीज को बेच सकते हैं, उसकी मार्केटिंग कर सकते हैं। यहाँ से चंद्रमा आपके पंचम भाव को देखेंगे तो ये स्थिति आपके संतान पक्ष को लेकर अच्छी कह सकते हैं। संतान से आपको अच्छा सपोर्ट मिलेगा, संतान आपकी बात को मानेगी और कहीं ना कहीं आपको प्रेम संबंधों में भी सफलता देखने को मिलेगी। साथ ही आप अपनी संतान की एजुकेशन को लेकर, उनके करियर को लेकर कोई नया डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप इस समय पर ले सकेंगे। और अगर किसी भी प्रकार की समस्या आपको आ रही थी तो वो भी दूर होगी और आप कुछ नया सीख पाएंगे। इस समय कुछ क्रिएटिव स्किल अगर आप खुद में डेवलप करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए काफी अच्छा है।
इस समय आप कुछ क्रिएटिव कर पाएंगे जिससे कि आपको आगे चलकर काफी लाभ होगा। तो इस समय आपको शेयर मार्केट से भी लाभ हो सकता है और आपको बहुत ही ज्यादा प्रॉफिट होने के संकेत भी मिलते हैं। जुआ सट्टा लॉटरी में आप इस समय पर पैसा लगा सकते हैं जिसका आपको अचानक ही लाभ होगा। तो ये समय आपके लिए एक तरह से काफी अच्छा कहा जा सकता है और इस समय पर आपको अच्छा धन लाभ भी मिल सकता है। आपकी इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है, मनचाहे रिजल्ट की भी प्राप्ति हो सकती है। बात करें इस सप्ताह के शुभ अंक और शुभ रंग की, तो आपके लिए शुभ अंक रहेगा 9 और शुभ रंग रहेगा ब्लू यानी नीला। तो ये था वृषभ राशि वालों के लिए सितंबर 2020 के चौथे सप्ताह के बारे में।